हेलो हेलो, आज हम बनाएँगे onion rings. चलिए बनाना शुरू करते हैं। आज हमने बनाए हैं दो तरीके के onion rings. एक हमने bread crumbs के बनाए हैं और एक cornflakes के। चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पर चार बड़े साइज़ के प्याज लिए हैं। उनको बड़े बड़े पीसेस में गोल गोल आकार में काट लिया है और उनके एक एक करके आराम से रिंग्स को अलग कर लिया है और उसका बचा हुआ पार्ट हमने अलग कर लिया है। आप चाहें तो उसको बाद में सब्ज़ी वगैरह में यूज़ कर सकते हैं। बिल्कुल ही आराम से इसके एक एक रिंग्स को अच्छे से अलग कर लेंगे। यहाँ पर देखिए, हमने करीब चार प्याज के रिंग्स को अच्छे से अलग कर लिया है। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं bread crumbs बनाने से। यहाँ पर हमने दो ब्रेड को अच्छे से पीस लिया है। यहाँ पे बहुत ज़्यादा महीन नहीं करना है। अब bread crumbs को अच्छा हल्के सा रोस्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने कोई भी ऑयल का यूज़ नहीं किया है। इसको अच्छे से मिक्स करते रहेंगे, बिल्कुल लगातार मिलाते रहेंगे ताकि ये जल ना जाए। देखिए हमारा हल्का हल्का ब्राउन होने लगा, लगभग bread crumbs बनकर तैयार है। यहाँ पे हमें bread crumbs बहुत ज़्यादा महीन नहीं करना, थोड़ा दरदरा ही रखना है। Bread crumbs ऑलमोस्ट रेडी ही हो गए हैं, इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब हमने जो यहाँ पर onion rings को कट किया था, उस पर कॉर्नफ्लोर का पाउडर अच्छे से स्प्लिट कर देंगे और उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि उसका जो पूरा रिंग्स पर पाउडर अच्छी तरीके से लग जाए। कॉर्नफ्लोर पाउडर अच्छी तरीके से मिक्स हो गया है। अब इसका बैटर बना लेते हैं। बैटर बनाने के लिए यहाँ पर हमने लिया है आधा कप मैदा, दो चम्मच अरारोट, आधा चम्मच काले मिर्च पाउडर और आधा छोटा चम्मच नमक और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर। अगर आपके पास चिली फ्लेक्स है तो आप चिली फ्लेक्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको हल्के हल्के से पानी डाल डाल कर अच्छे से इसका बैटर बना लेना है। बैटर बहुत ज़्यादा लिक्विड नहीं करना है, थोड़ा सा थिक रहना चाहिए। बैटर हमारा बनकर रेडी हो गया है। ये देखिए बिल्कुल भी बहुत ज़्यादा लिक्विड ही नहीं हुआ है। अब क्या करना है, बैटर सबसे पहले onion rings को बैटर में डालना है, फिर bread crumbs में डाल के अच्छे से इसको चिपका देना है। इसी तरीके से हम सारे bread crumbs को अच्छे से लगा लेंगे। हमने यहाँ पर दो तरीके के बनाए हैं, तो पहले थोड़े से प्याज को ब्रेड क्रम्ब से बनाएँगे, फिर cornflakes से। इसको अच्छे से लगा के फिर हम डीप फ्राई करेंगे। यहाँ पर हमने थोड़े bread crumbs में लगाए हैं और उसको अच्छे से डीप फ्राई कर लिया है। डीप फ्राई करने के लिए यहाँ पर हमने मीडियम फ्लेम पर ही इसको फ्राई किया है। ये देखिए यहाँ पर बिल्कुल ब्राउन से होने लगा है।
Onion rings almost ready हो गया है। अब इसको लाइट ब्राउन होने तक अच्छे से सेक लेना है, उसको फिर निकाल लेना है। इसी तरीके से बाकी के बचे हुए भी हम सेक लेंगे। cornflakes को हमने यहाँ पर पीस लिया है, महीन पाउडर बना लिया है। अब इसको फिर से उसी तरीके से onion rings पर स्प्लिट कर देंगे। यहाँ पर हमने एक डाला, इसको अच्छे से हिला लिया। यहाँ पर हमारे दो तरीके के onion rings बनकर रेडी हो गए हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए।